दुनिया में सभी सेलिब्रिटीज़ को अपने फैंस को ऑटोग्राफ देना पड़ता है। उनके फैंस उन्हें जो भी ऑटोग्राफ देने के लिए देते हैं, उन्हें उसी पर साइन करना पड़ता है। वो पोस्ट कार्ड, नैपकिन और यहाँ तक कि कुछ लोग तो बॉडी पार्ट्स पर भी साइन करवाते हैं। जैसे कि इन सुमो रेसलर को ही देख लीजिए, इनका ऑटोग्राफ देने का तरीका कुछ यूनिक है। ये अपने पूरे पंजे से ऑटोग्राफ देते हैं। इनके ऑटोग्राफ देने की स्पीड देखकर लगता है कि एक दिन में हज़ारों ऑटोग्राफ पर साइन दे देते होंगे। इस वीडियो को पहली बार देखने पर आपको लगेगा कि ये इंसान इन बोतलों पर तेज़ी से वार कर रहा है, पर ऐसा नहीं है। ये इंसान अपने हाथों से तेज़ी से इन ढक्कनों को खोल रहा है। ये अपने हाथों से इतनी तेज़ी से इन ढक्कनों को खोल रहा है कि आप खोलते हुए इसे देख भी नहीं सकते। क्या आपने पहले किसी को ऐसे ढक्कन खोलते हुए देख देखा है तो लाइक कीजिए। इतनी हैरानी से नहीं देख रहे हैं क्योंकि ये रोज़ ऐसे ही ढक्कन खोलता है। आपको जब पता चलेगा कि टॉयलेट रोल कैसे बनता है तो आप ये बात जानकर हैरान हो जाएँगे। पहले एक बड़े रोल को छोटे रोल के साइज़ में काटा जाता है। यह काम इतनी स्पीड से होता है कि आप देख ही सकते हैं। ये ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें ज़्यादा वर्करों की ज़रूरत नहीं पड़ती। भारत में ये टेक्नोलॉजी ज़्यादा फेमस नहीं है। इसकी वजह ये नहीं है कि भारत में ये लोग मशीन ख़रीद नहीं सकते, बल्कि इसकी वजह ये है कि भारत में लोग इससे भी ज़्यादा तेज़ काम करते हैं। जैसे आप इन वर्कर्स को देख ही सकते हैं, ये इतनी फास्टली काम कर रहे हैं कि इनकी काम करने की स्पीड बहुत ही ज़्यादा है। इंटरनेट पर आपको ऐसी ऐसी वीडियो मिल जाएँगे जिनके बारे में आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। इस ये वीडियो इस बात का सबसे अच्छा उदाहरण है। आप देख सकते हैं कि इस वीडियो में ये अपना काम इतनी तेज़ी से कर रहा है कि इसे देख पाना भी बहुत मुश्किल है। क्या आपने पहले कभी किसी को ऐसे करते हुए देखा है? तेज़ काम करने वाले लोगों की लिस्ट में बिल्डर्स का भी नाम आता है। ये अपने टूल से इतनी तेज़ से तेज़ी से काम करते हैं कि इन्हें देख पाना भी मुश्किल होता है। हमें अपनी आँखों पर विश्वास नहीं होता। जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, हमें पूरी शिप कवर करने में एक दिन या उससे ज़्यादा का समय लगता है, लेकिन अगर आप अपना काम इन भाई साहब से करवाएँगे तो ये कुछ ही मिनटों में आपका काम पूरा कर देंगे। इस वीडियो को देखकर आपको लगेगा कि इस वीडियो में ऐसा क्या खास हो सकता है, क्योंकि शीशे को काटना कोई आम बात नहीं है, ये किसी भी शेप में टूट सकता है। लेकिन आप देखेंगे कि ये एक प्रोफेशनल है, ये बड़ी आसानी से अपना काम कर सकता है। इसे देखकर लगता है कि ये बहुत सालों से ही इस काम को करता आ रहा है, तब ये इतने प्रोफेशनल से इन शीशों को काट पा रहा है।
दोस्तों, मैं अगर आपसे कहूँ कि आप ताली बजाकर भी दुनिया में नाम कमा सकते हैं तो क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे? दोस्तों, इनसे मिली ये है एलिमिसन। इन्होंने 2014 में एक मिनट में 1020 बार ताली बजाकर इस दुनिया में नाम कमाया है और अपना नाम Guinness book of world record में दर्ज कराया है। दोस्तों, इनसे मिली है, इनका नाम है जैनी मिक्यूलिक। ये दुनिया के सबसे फास्टेस्ट बुलेट फायर करने वाले इंसान हैं। आप ये सुनकर हैरान हो गए होंगे। इनकी उम्र है 80 साल। दोस्तों, इन्होंने एक सेकंड में सात बुलेट फायर कर कर अपना नाम Guinness book of world record दर्ज कराया था। इनके पास एक वर्ल्ड रिकॉर्ड नहीं बल्कि इनके नाम बहुत सारे वर्ल्ड रिकॉर्ड हैं। इन्होंने अपनी एक इंटरव्यू में बताया था कि इन्हें अपने काम से इतना प्यार है कि ये अपनी एज की भी चिंता नहीं करते। दोस्तों, आप देख ही सकते हैं कि कैसे इन्होंने सातों के सातों बुलेट फायर कर कर दी। दोस्तों, मेहनत करें तो क्या कुछ मुमकिन नहीं है। इन्हें देखिए, ये दुनिया के सबसे तेज़ पंचिंग करने वाले इंसान हैं। इन्होंने अपने नाम Guinness book of world record दर्ज कराया है। दुनिया में दोस्तों, दुनिया में एक से एक टैलेंटेड लोग हैं। मेहनत करने से क्या कुछ नहीं हो सकता। इन्होंने एक मिनट में हज़ार बार से भी ज़्यादा पंचिंग करके अपने नाम Guinness book of world record दर्ज कराया है। सोचिए कि अगर आपका पाला इस इंसान से पड़ जाए और 10 सेकंड के लिए अगर आपका पाला इस इंसान से पड़ गया, आपका क्या हाल होगा आप समझ सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले देखेंगे आप वो लोग जो दो वक्त की रोटी के लिए मजदूरी करते। दोस्तों, आपने घर मकान तो बनते हुए देखा ही होगा, वहाँ मजदूर अपनी कड़ी मेहनत से इतना सारा बोझ अपने सिर पर उठा लेते हैं। इन्हें बोझ उठाए देखकर तो कुछ लोगों को चक्कर तक आ जाता है। ये अपने काम को इतने हाई लेवल पर ले जा चुके हैं कि कोई भी इनकी तारीफ़ करने से पीछे नहीं हटता।